सब्सक्राइब कीजिए Matty English चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
ये थंबनेल पर बिल्कुल सही पढ़ा है आपने। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे ही इडियम्स की जो कि शायद ही आपने सुने होंगे, और बिल्कुल मैं आपसे वादा करता हूं कि आज के जो इडियम्स हैं वो बहुत ही यूनिक होने वाले हैं। किसी भी कॉन्वर्जेशन में यूज़ कीजिए, डिबेट में यूज़ कीजिए, सिंपोजियम में यूज़ कीजिए, आपकी जीत पक्की है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलो friends, my name is Maddy, you are watching Matty English, so let's start. बिना टाइम वेस्ट स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला इडियम जो कि आपके स्क्रीन के सामने है, डाउटिंग थॉमस। डाउटिंग थॉमस का मतलब होता है कोई ऐसा व्यक्ति जो बिना सबूत के विश्वास ना करे, उसे हम कहते हैं डाउटिंग थॉमस। मतलब कि शक्की व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा शक करता है, बिना सबूत के विश्वास नहीं करता है, उसे हम कहते हैं डाउटिंग थॉमस। मतलब आपके बहुत सारे फ्रेंड्स भी होंगे जिन्हें बिना सबूत के विश्वास नहीं होता होगा, तो उन्हें अब आप डाउटिंग थॉमस कह सकते हैं। आइए समझते हैं सेंटेंस में से किस तरह से यूज़ किया जाएगा। वह एक शक्की व्यक्ति है, जब तक वह चीज़ों को अपनी आंखों से नहीं देख लेता उसे विश्वास नहीं होगा। तो इसका इंग्लिश बनेगा, he is such a doubting Thomas, he won't believe until he sees things through his eyes. He is such a doubting Thomas, he won't believe until he sees things through his eyes. मतलब कि वो एक शक्की व्यक्ति है, जब तक चीज़ों को अपनी आंखों से नहीं देख लेता उसे विश्वास नहीं होगा। इस तरह से हम यूज़ करते हैं इस पर्टिकुलर वर्ड डाउटिंग थॉमस को। आइए समझते हैं दूसरा सेंटेंस। मेरी माँ को विश्वास नहीं होना कि मैंने परीक्षाएं पास कर ली है जब तक कि वो मेरा रिजल्ट अपनी आंखों से ना देख लें। वह एक शकी है, मतलब कि उन्हें बहुत ज़्यादा शक है, बिना सबूत के विश्वास नहीं करती। तब इसका इंग्लिश बनेगा, my mom won't believe that I have passed the exams until he sees my result from her own eyes. She is such a doubting Thomas. वह एक शक्की हैं। इस तरह से हम यूज़ करते हैं इस पर्टिकुलर वर्ड डाउटिंग थॉमस को, जहां हमें ये कहना है कि जो व्यक्ति है वो बिना सबूत के अगर विश्वास ना करे, उन्हें एक फिजिकल प्रूफ चाहिए उस चीज़ का कि हाँ ये एग्जिस्ट होता है, तभी वो विश्वास करेंगे। इस तरह से यूज़ किया जाता है डाउटिंग थॉमस को। अगला इडियम है bull in China shop. China की दुकान में सांड? जी नहीं, बुल इन चाइना शॉप का मतलब होता है कि शांति वाली जगह पर अशांति फैला देना। मतलब जहां ये ज़रूरी है कि उस काम को शांति से किया जाना ज़रूरी है, लेकिन आप अशांति फैला दें उस काम में, उस जगह पर हम यूज़ करते हैं इस particular idiom bull in China shop को। जैसे मान लीजिए किसी के अंतिम संस्कार में जा रहे हैं और आप एकदम से अशांति फैला दें तो अच्छा नहीं लगता है, उस सेंस में हम यूज़ करते हैं बुल इन चाइना शॉप। मतलब जहाँ शांति से काम लेना चाहिए वहाँ अशांति फैला दें। इसी तरह से किसी की बर्थडे पार्टी में गए, कहीं वेडिंग पार्टी में गए, आपने बहुत ज़्यादा बेढंगे तरीके से व्यवहार किया, तो वहाँ पर शांति से काम लेना है, एक अपनी डिग्निटी बनाकर रखनी है, लेकिन आप कुछ और ही तरीके से जा रहे हैं। उस सेंस में हम यूज़ करते हैं बुल इन चाइना शॉप को। ऐसा व्यक्ति जो इस तरह का व्यवहार करता है उसे भी हम बुल इन चाइना शॉप कह सकते हैं। आइए समझते हैं सेंटेंस में, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। उसने अपने दोस्त के बर्थडे में बहुत ही बेढंगे तरीके से व्यवहार किया। उसने अपने दोस्त के बर्थडे में बहुत ही बेढंगे तरीके से व्यवहार किया। He behaved like a bull in china shop in his friend's birthday. He behaved like a bull in china shop in his friend's birthday. मतलब कि उसने अपने दोस्त के बर्थडे में, जन्मदिन में बहुत ही बेढंगे तरीके से व्यवहार किया। मतलब जब शांति का माहौल बनाना चाहिए वहाँ पर अशांति फैला दी जाए, उस सेंस में हम यूज़ करते हैं बुल इन चाइना शॉप का। इस इडियम का दूसरा मतलब होता है कि जब भी कोई व्यक्ति हड़बड़ी से काम करे, मतलब हड़बड़ वाला व्यक्ति अगर कोई है, बहुत जल्दी में काम करे, चीज़ें इधर उधर हो जाए, उस सेंस में भी हम इस particular idiom bull in china shop का यूज़ करते हैं। देखिए किस तरह से, इस व्यक्ति को उस मूर्ति के पास मत जाने दो। मतलब ये क्यों कह रहे हैं, हो सकता है कि वो मूर्ति गिरा दे, तो उस सेंस में हम कह रहे हैं कि इस व्यक्ति को उस मूर्ति के पास में मत जाने दो, ये व्यक्ति बहुत हड़बड़ वाला है, इससे उस मूर्ति के पास मत जाने दो। तब उसका इंग्लिश बनेगा, he is such a bull in china shop, don't let him go near that sculpture. He is such a bull in china shop, don't let him go near that sculpture. मतलब कि उसे उस मूर्ति के पास में मत जाने दो, कहीं वो टूट गई तो दिक्कत हो जाएगी। इस तरह से हम यूज़ करते हैं बुल इन चाइना शॉप को, जहाँ पर बेढंगे तरीके से व्यवहार किया जाए, इंसान गुस्सैल हो जाए शांति के माहौल में, तब इसे यूज़ किया जाता है। हड़बड़ी से काम कर दें तब भी इस इडियम का यूज़ किया जाता है। अगला इडियम है a dime a dozen. A dime a dozen का मतलब होता है कौड़ियों के भाव या फिर थोक में, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में, उसे हम कहते हैं अ डाइम अ डजन। जैसे इंग्लिश के वीडियोस बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं, तो यहाँ पर डाइम अ डजन करके इसे कहेंगे। तो यहाँ पर किस तरह से इंग्लिश में इसका सेंटेंस बनाया जाएगा, आइए समझते हैं। इन दिनों ग्रामर और वोकेबलरी पर इतने टॉपिक्स हैं कि मतलब उनकी गिनती नहीं की जा सकती, इतने सारे टॉपिक्स हैं। तो इसी का इंग्लिश बनाते हैं कि अगर आप कुछ भी ऐसा वीडियो अपलोड करने जाएं कि यार वोकेबलरी बनाते हैं, आज ये करते हैं, आज इतने टॉपिक्स हैं कि आप कवर नहीं कर पाए, लेकिन आपको कुछ यूनिक टॉपिक अपलोड करने होते हैं तो ही वो चलता है। उस सेंस में हम यूज़ करते हैं इस पर्टिकुलर ईडियम का अ डाइम अ डजन। मतलब कि जब किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा मात्रा हो, बहुत ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध हो, प्रेजेंट हो, उसे हम कहते हैं अ डाइम अ डजन। जैसे topics on vocabularies and grammar are a dime a dozen. Topics on vocabulary and grammar are dime a dozen, मतलब कि बहुत ज़्यादा टॉपिक्स यहाँ पर अवेलेबल है इस पर्टिकुलर थीम पर, मतलब कि वोकेबलरी की आप बात करें या फिर ग्रामर की बात करें, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, किस किस को आप पढ़ेंगे, तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं अ डाइम अ डजन, मतलब थोक में बहुत सारे। इस तरह से हम इसे यूज़ करते हैं। आइए देखते हैं इसका दूसरा sentence. Coaching classes are dime a dozen, मतलब कि भाई धंधा बन गया कोचिंग क्लास, तो हर घर में कोचिंग क्लास आपको मिल जाएगी, लेकिन जिस क्वालिटी की बात की जाए वो कुछ लोग ही प्रोवाइड कर पाते हैं। So coaching classes are dime a dozen, मतलब कि बहुत सारी हैं, कितनी है गिनती, कितनी गिनती करोगे आप, बहुत सारी है। तो coaching classes are dime a dozen मतलब थोक में ढेर सारी, उसे हम कहते हैं अ डाइम अ डजन। अगला इडियम है a slap on the wrist. A slap on the wrist का मतलब होता है कलाई पर मार देना, चेतावनी देना, हल्की फुल्की सजा देना। किस तरह से देखिए, hit on the wrist as a mild punishment, मतलब कि बस चमका देना धीरे से, या फिर कुछ ऐसी सजा देना जिसका परिणाम ज़्यादा खतरनाक नहीं है, मतलब आपको मुर्गा नहीं बनाया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं किया जा रहा है, सिर्फ छोटी सी पनिशमेंट दी जा रही है या फिर वार्निंग दी जा रही है, उसे भी हम कहते हैं कि a slap on the wrist, मतलब कि आपको सिर्फ छोटी सी पनिशमेंट मिली है। किस तरह से सेंटेंस में यूज़ किया जाएगा, आइए समझते हैं। वो हमेशा लेट नहीं होता इसलिए उसे हल्की फुल्की सज़ा दे देते हैं। वो हमेशा लेट नहीं होता इसलिए उसे हल्की फुल्की सज़ा दे देते हैं। He doesn't get late every time, so let's give him a slap on the wrist. He doesn't get late every time, so let's give him a slap on the wrist, मतलब कि उसे हल्की फुल्की सज़ा दे देते हैं, वो हमेशा तो लेट होता नहीं है। इस तरह से हम यूज़ करते हैं इस particular idiom slap on the wrist का। इस सेंटेंस को इंग्लिश टू हिंदी करते हैं। देखिए, When I tried to grab her cookies, I got a slap on the wrist. When I tried to grab her cookies, I got a slap on the wrist. मतलब कि जब मैंने उसके हिस्से के कुकीज़ उठाने की कोशिश की तो मुझे कलाई पर एक पड़ी। इस तरह से हम यूज़ करते हैं इस particular idiom slap on the wrist का, मतलब कि हल्की फुल्की सजा दे देना, वार्निंग दे देना, या फिर किसी को कलाई पर मारकर एक चेतावनी दे देना कि नहीं ये मेरा है, इसे मैं ही खाऊंगा, मैं ही खाऊंगी। उस सेंस में हम यूज़ करते हैं इस particular idiom slap on the wrist का। कैसा लगा इडियम कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
अगला इडियम है cost an arm and a leg.
अगला idiom
Cost an arm and a leg का मतलब होता है बहुत महंगा, मतलब कि अगर कोई चीज़ बहुत ज़्यादा महंगी है तो उसे हम कहेंगे cost an arm and a leg. किस तरह से इसे इंग्लिश में यूज़ किया जाएगा, आइए समझते हैं। हालांकि ये ड्रेस बहुत अच्छी है लेकिन मेरे लिए बहुत महंगी है।
हालांकि ये ड्रेस।
हालांकि ये ड्रेस अच्छी है लेकिन मेरे लिए बहुत महंगी है, मतलब मैं इसे अफोर्ड नहीं कर सकता, I can't afford it. किस तरह से इसका इंग्लिश बनाया जाएगा, आइए समझते हैं। Although this dress is really nice, but it cost me an arm and a leg. Although this dress is very nice, but it cost me an arm and a leg, मतलब कि मेरे लिए बहुत महंगी है। इस तरह से हम यूज करते हैं इस particular idiom cost an arm and a leg, मतलब कि बहुत महंगा। तुम्हें उस रेस्टोरेंट में जाना चाहिए क्योंकि वहाँ का खाना बहुत टेस्टी है और तुम्हारे लिए ज़्यादा महंगा भी नहीं है, मतलब अफोर्डेबल बात कर दी। इस तरह से हम इसे यूज़ कर रहे हैं। देखिए इसका इंग्लिश बनेगा, You should visit that restaurant because the food is really tasty and it doesn't cost you an arm and a leg, मतलब कि आपको ज़्यादा महंगा भी नहीं पड़ेगा। इस सेंस में हम यूज़ करते हैं cost an arm and a leg का। अगला इडियम है at the drop of a hat. At the drop of a hat का मतलब होता है बिना किसी हिचकिचाहट के, तुरंत, बिना किसी झिझक के। मतलब अगर आप कुछ भी चीज़ बिना किसी झिझक के कर दें, वहाँ हम यूज़ करते हैं at the drop of a hat. आइए समझते हैं सेंटेंस में, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। I am always ready to give speech at the drop of a hat, मतलब कि मैं हमेशा भाषण देने के लिए तैयार रहता हूँ, तुरंत मुझे बुलाया जाए मैं हाजिर हो जाऊंगा। उस सेंस में हम यूज करते हैं at the drop of a hat का। I am always ready to give a speech at the drop of a hat. इसी तरह से डॉक्टर्स भी बहुत बार कहते हैं he is very serious, we'll have to send him to the ICU at the drop of a hat. He is very serious, we'll have to send him to the ICU at the drop of a hat. मतलब कि हमें उसे तुरंत ICU में भर्ती करना होगा क्योंकि उसकी हालत जो है वो थोड़ी नाजुक है। मतलब at the drop of a hat मतलब तुरंत, बिना किसी देरी के। इस तरह से हम यूज करते हैं at the drop of a hat का। अगला इडियम है come hell or high water. Come hell or high water का मतलब होता है कुछ भी करने के लिए तैयार रहना, फिर चाहे जो कुछ हो। मतलब कि अड़िग रहना कि मैं कर कर ही रहूंगा, डिटरमिन रहना कि मैं करके ही रहूंगा, फिर चाहे इसका परिणाम जो भी हो, कुछ भी समस्या आए, कुछ भी कठिनाई आए, कुछ भी डिफिकल्टी आए, मैं इसे कंप्लीट करूंगा। इस तरह से हम यूज़ करते हैं इस इडियम को। आइए समझते हैं इसे सेंटेंस में किस तरह से यूज़ किया जाता है।
मैं तुम्हें एक घंटे में हॉस्पिटल छोड़ दूंगा फिर चाहे जो हो जाए। मैं तुम्हें एक घंटे में हॉस्पिटल छोड़ दूंगा फिर चाहे जो हो जाए, मतलब कि यहाँ पर किस तरह से हम इसे कह रहे हैं कि लॉकडाउन चल रहा है लेकिन मैं तुम्हें हॉस्पिटल छोड़ दूंगा, डोंट वरी। तो यहाँ पर हम कम हेल और हाई वाटर का यूज करेंगे। देखिए किस तरह से, I'll drop you to the hospital in an hour, come hell or high water. I'll send you to the hospital in an hour, come hell or high water, मतलब कि मैं तुम्हें हॉस्पिटल छोड़ दूंगा एक घंटे में, चिंता मत करो। तो उस सेंस में हम यूज़ करते हैं इस particular idiom come hell or high water, मतलब उसका परिणाम जो भी हो, मैंने एक बार डिसीजन ले लिया तो मैं उसे कंप्लीट करूंगा। I'll be there on time, come hell or high water. I'll be there on time, come hell or high water, मतलब कि मैं वहाँ समय पर पहुँच जाऊँगा चाहे जो हो जाए, मतलब कि कुछ भी परिणाम हो मैं वहाँ समय पर पहुँच जाऊँगा, चाहे बाइक खराब हो, कार पंक्चर हो, कुछ भी हो, मैं कैसे ना कैसे वहाँ पर पहुँच जाऊँगा। I'll be there on time, come hell or high water. इस तरह से हम यूज़ करते हैं इस पर्टिकुलर इडियम को, बहुत ही ज़्यादा कॉन्टेक्स्ट में यूज़ होता है। आपने शायद ही सुना होगा, अगर सुना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये idioms बहुत लोगों ने सुना होगा लेकिन बहुत सौ के लिए नया भी होगा। Dark days of summer. Dark days of summer का मतलब होता है गर्मी के भयंकर दिन, मतलब तपते दिन। अभी अगस्त सितंबर की बात की जाए तो 22 अगस्त के आसपास का जो दिन था वो बहुत ही ज़्यादा गर्म था, तो वहाँ पर उस दिन को या फिर उस टाइम पीरियड को हम कहते हैं डॉग डेज ऑफ समर, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा भयंकर तपते दिन, गर्म दिन, उसे हम कहते हैं डॉग डेज ऑफ समर। आइए समझते हैं सेंटेंस में, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सो यहाँ पर सेंटेंस है, hello,
Hey Matt, it's Sanjay.
oh Sanjay, how are you doing?
I'm fine and wanna meet you.
Yeah, no problem. Can we meet before the dog days?
What? What do you mean by dog days?
Can we meet before the dog days? मतलब कि हम गर्मी के तपते दिनों से पहले मिल सकते हैं। Can we meet before the dog days? Sanjay को यह सेंटेंस समझ में नहीं आया, लेकिन आपको अब समझ में आ चुका होगा कि डॉग डेज का मतलब क्या होता है। Can we meet before the dog days मतलब कि क्या हम गर्मी, भयंकर गर्मी के तपते दिनों से पहले मिल सकते हैं। We prefer to remain indoors and go out as little as possible during dog days. We prefer to remain indoors and go out as little as possible during dog days. मतलब कि हम घर में रहना पसंद करते हैं इतने गर्मी के दिनों में और बाहर बहुत ही कम निकलते हैं। इस तरह से हम यूज़ करते हैं डॉग डेज का मतलब कि बहुत गर्म दिन के बारे में हम बात कर रहे हैं।
अगला वर्ड है जे वॉक। जे वॉक का मतलब होता है कि बिना ट्रैफिक सिग्नल को ध्यान में रखे, बिना जेब्रा क्रॉसिंग को ध्यान में रखे, बिना ट्रैफिक को ध्यान में रखे बस रोड पार कर लेना। मतलब कि बहुत ही कहे तो सावधानी नहीं रखना, बिल्कुल इस तरह से रोड पार कर लेना कि कुछ भी हो सकता है, उसमें एक्सीडेंट भी हो सकता है, आपका कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर ट्रैफिक लाइट को फॉलो नहीं करना, ट्रैफिक को ना देखना, जेब्रा क्रॉसिंग को ना देखना, बस एक साइड से जाके रोड पार कर लेना, उसे हम कहते हैं जे वॉक। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे। तो किस तरह से इसे यूज़ किया जाएगा सेंटेंस में, आइए समझाता हूँ। The police officer warned us not to jaywalk. The police officer warned us not to jaywalk, मतलब कि हमें बेढंगे तरीके से रोड पार नहीं करना है। पुलिस ऑफिसर ने हमें वार्निंग दी है, चेतावनी दी है कि आपको इस तरीके से रोड पार नहीं करना है, not to jaywalk. It is very dangerous to do jaywalking on the highway. It is very dangerous to do jaywalking on the highway, मतलब कि हाईवे को इस तरह से पार करना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। मतलब कि बेढंगे तरीके से अगर हाईवे आप पार करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत वाले काम है। तो यहाँ पर लाइट भी नहीं होती अगर आप बीच रोड से जा रहे हैं, और बहुत जहाँ से ट्रैफिक सिग्नल ख़त्म हो चुका है, गाड़ियाँ आगे बढ़ गई है और बीच की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पर तो बिल्कुल ट्रैफिक सिग्नल होता नहीं है और यहाँ पर सीधी गाड़ियाँ चलती है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत में आप आ सकते हैं। तो it is very dangerous to do jaywalking on the highway. Highway पर ये करना बच्चों का खेल नहीं है, कुछ भी हो सकता है। इस तरह से हम यूज़ करते हैं जे वॉक का। आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल देखते हैं आज का आखिरी इडियम। आज का आखिरी इडियम है all bark and no bite. All bark and no bite का मतलब होता है धमकाना या फिर डराना, लेकिन हाथ पैर का यूज़ नहीं करना। मतलब कि ए मैं ऐसा कर दूंगा, ए मैं वैसा कर दूंगा, सिर्फ डराना, हाथ पैर का यूज़ नहीं करना। उस सेंस में हम यूज़ करते हैं इस particular idiom all bark and no bite का। आइए समझते हैं सेंटेंस में, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर सेंटेंस है, उसने मुझे धमकी दी है कि मैं वहाँ कभी दिखा तो वो मेरी टांग तोड़ देगा, लेकिन मुझे लगता है कि वह सिर्फ डरा रहा है। सेंटेंस थोड़ा सा बड़ा है लेकिन इसे पार्ट बाय पार्ट ट्रांसलेट करते हैं। सबसे पहला पार्ट, उसने मुझे धमकी दी है, ही हैज़ थ्रेटन्ड मी, कि वह मेरी टांग तोड़ देगा कभी, अगर कभी मैं वहाँ दिखा तो। He'll break my leg if I ever see over there, मतलब मैं अगर कभी वहाँ दिखा तो वो मेरी टांग तोड़ देगा। He'll break my leg if I ever see over there. But मुझे लगता है, बट I guess, कि वह सिर्फ डरा रहा है। He is, but I guess he is all bark and no bite, मतलब कि वो गरज रहा है, बरसेगा नहीं। गरज रहा है, बरसेगा नहीं। इस तरह से हम यूज करते हैं इस पर्टिकुलर इडियम का, all bark and no bite, मतलब सिर्फ गरजना पर बरसना नहीं। फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वेबसाइट विजिट किया, यहाँ पर चीज़ें समझी, कमेंट्स किए, मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पर। और यहाँ पर इसी तरह से अपना प्यार बनाकर रखिएगा। ये जो टॉपिक है आपको एक दो दिन में मिल जाएगा वेबसाइट पर भी, और जो पुराना टॉपिक था, पुराने इडियम्स जो हमने देखे थे वो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, आप उन्हें जाकर चेक कर सकते हैं। इसी के साथ में इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके पास भी कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिएगा, ताकि मैं आपकी क्वेरीज जल्दी से जल्द सॉल्व कर सकूं। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।